गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैंने आपको सैटरडे को एक्सरसाइज दी थी फाइव सी आज हम देखते हैं, उसमें क्वेश्चन थे आठ, उनका आठों का क्या देखेंगे आज हम सॉल्यूशन देखेंगे। शुरू करें। मैंने आपको बोला था कि यूनिटेरी मेथड से करना है। हम सेकंड क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं यूनिटेरी मेथड होता क्या है। क्वेश्चन देखते हैं। Twelve man can repair a road in twenty eight days. बारह आदमी एक रोड को कितने दिन में ठीक करते हैं? अट्ठाईस दिन में। How long will twenty four man take to do so? Twenty eight days में ठीक करते हैं रोड को बारह जने। तो आपको बोला गया अगर एटी फोर मैन होंगे तो कितने दिन लगाएँगे रोड को ठीक करने में? क्लियर है? सॉल्यूशन देखते हैं हम। हमारा सॉल्यूशन क्या होगा? Twelve man can repair a road, बारह जने इतने दिन में करते हैं रोड ठीक। एक man, one man can repair a road, एक मैन कितने दिन में ठीक करेगा? Twelve multiply twenty eight days. ये मल्टीप्लाई क्यों की? क्योंकि अगर बारह आदमी एक काम को खत्म करने में अट्ठाईस दिन लगा रहे हैं तो एक आदमी क्या करेगा? ज्यादा दिन लगाएगा, ज्यादा हो रहा है, इसलिए क्या करेंगे हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई ट्वेंटी एट को। वन मैन कैन रिपेयर, एक मैन कितने दिन में रिपेयर करेगा? मतलब थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स डेज में। क्लियर है? आपको पूछा गया है how long will eighty four man take to do so. Eighty four man कितने दिन लगाएँगे रोड को रिपेयर करने में? एक आदमी इतने दिन लगा रहा है रोड को ठीक करने में, जब 84 ज्यादा आ जाएँगे तो दिन क्या लगेंगे? कम, दिन कम लगेंगे, इसलिए मैं क्या कर दूंगी? डिवाइड। डिवाइड करोगे तो आपका क्या आएगा? फोर डेज। क्लियर है? क्या चीज की है मैंने कि जब 12 आदमी किसी रोड को ठीक कर रहे थे 28 दिन में, तो एक आदमी कितने दिन में ठीक करेगा? 12 मल्टीप्लाई 28। मल्टीप्लाई क्यों किया? क्योंकि 12 जने जब इतने दिन में काम कर रहे हैं तो एक जना और ज्यादा दिन लगे लेगा काम खत्म करने में, ज्यादा दिन लेगा पहले से, तो क्या होगा? मल्टीप्लाई। क्लियर है? मैंने बोला 84 मैन कितने दिन लगाएंगे, 84 मैन कितने दिन लगाएंगे? एक आदमी जितने लगाएगा उससे तो कम लगाएंगे, कम लगाएंगे, इसलिए 84 से क्या कर दिया मैंने? डिवाइड। क्लियर है क्वेश्चन? चले नेक्स्ट पे, देखो next. <clears throat> Eight taps can fill a tank in twenty seven minutes. Eight pipe है आपकी, वो एक टंकी को भरने में कितनी देर लगा रही है? Twenty seven minute with the same rate of flow. वही निकाल, पानी निकालने का क्या है उनका टाइम है। If three taps go out of order, आठ टैब हैं, आठ में से तीन क्या कर दी? ऑर्डर से निकाल दी। क्लियर है? इस लाइन का एक मेन रोल है, इस पे ध्यान रखना। If three tap go out of order, आठ टैब में से तीन मैंने निकाल दी। How long will the Remaining tap take the fill the tank. बची हुई जो पाइप है वो कितनी देर लगाएँगी एक टंकी को भरने में? क्लियर है? देखो मैं बोलूँ ये मेरी एक टंकी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पाइप है, इस टंकी को पानी से भर रहे हैं। मैं बोलूँ कि तीन पाइप मैंने हटा दिए तो कितने पाइप बच गए? One two three four five, five बच गए। ये पूछा गया है जो बचे हुए पाइप हैं वो कितनी देर में भरेंगे इस टंकी को। चलो देखते हैं क्वेश्चन का solution. If three taps go out of the order then remaining taps, अगर तीन टैप मैंने हटा दी ऑर्डर से तो रिमेनिंग टैप कितनी बच गई? फाइव। फाइव कैसे? एट में से थ्री क्या कर दिया मैंने? माइनस। आठ थी, आठ में से तीन हटा दी, कितनी बच गई? फाइव। मतलब फाइव टैप्स का मुझे बताना है कितनी देर में टंकी भरेगी। यही था ना, पांच का बताना था कितनी देर में भरेगी, यही बोला गया है। How long will the remaining taps, बची हुई टैप्स फिल the tank, कितनी देर में फिल करेंगी। Eight taps can fill a tank in twenty seven minute. आठ टैप कितनी देर लगाती हैं? Twenty seven minute. आठ हैं, ट्वेंटी सेवन मिनट लगा रही हैं। देखना, एक tap can fill a tank, एक कितनी देर लगाएगी? Eight multiply twenty seven. Multiply क्यों किया? क्योंकि आठ जने लगा रहे हैं ट्वेंटी सेवन मिनट, एक खोलेंगे तो और ज्यादा टाइम लेगा, टाइम बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा, इसलिए क्या करा है मैंने? मल्टीप्लाई। ऊपर वाले क्वेश्चन में भी यही चीज की थी ना, ट्वेल्व मैन रिपेयर कर रहे थे एक रोड को ट्वेंटी एट डेज में, एक मैन का किया तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेंटी एट किया था, क्योंकि एक आदमी को टाइम लगेगा काम करने में। ऐसे ही जब आठ पाइप भर रही है किसी टंकी को तो ट्वेंटी सेवन मिनट में भरेंगी, जब एक भर रही है तो क्या eight multiply twenty seven minute, क्योंकि एक को तो टाइम और ज्यादा लगेगा, ज्यादा लगेगा तो मैंने क्या कर दिया? मल्टीप्लाई। यहां तक कोई डाउट है? One tap can fill a tank is equal to two hundred sixteen minute. Five tap can fill a tank, five tap कितनी देर में भरेंगी? एक को इतनी देर लग रही है, पांच को कम लगेगी, डिवाइड कर दूंगी मैं फाइव से, मतलब फाइव टैप को कितनी देर लगेंगी? Forty three point two minutes. Clear है? कोई डाउट है? बस ये चीज ध्यान रखनी है कि आठ टैप भर रही थी इतनी देर में, जब एक टैप भरेगी तो टाइम ज्यादा लगेगा, टाइम ज्यादा लगेगा तो क्या करूंगी मैं? मल्टीप्लाई। एक का आपका आ गया, पांच का पूछा है, एक जितना टाइम ज्यादा ले रही थी पांच तो कम लेंगी, कम लेंगे तो मैं क्या कर दूंगी? डिवाइड। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखना आप।